Holi outfit part two में divya इस गुड वाले टी शर्ट को रिक्रिएट करने वाली है, लेकिन इसमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका इस बार है kappu की, इसलिए मैं kappu को लाई थी, लेकिन वो खिड़की मेरे फोन की स्क्रीन पे मार रहा है।
कल जब मैंने holi outfit part one ready किया था तो divya ने भी मेरी मदद करी थी, तो मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं भी थोड़ी बहुत इसकी हेल्प कर ही दूं। तो divya ने टी शर्ट रेडी कर दिया, मैं kappu को एक सैनिक की तरह रेडी कर रही हूँ। जैसे kappu की हथेली पे अलग अलग रंग लगने स्टार्ट हुए, kappu की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। हाथ पे कलर लगाया दे टी शर्ट पे, फिर दूसरा कलर लगाया दे टी शर्ट पे, kappu की तो बल्ले बल्ले हो गई।
अपने घर में kappu सिर्फ अपनी मनमानी चलाता था और दस बारह बर्बादियां तो ऐसी चुटकियों में रोज की कर देता था। लेकिन बुआ के पास आने के बाद kappu को एक के बाद एक पता नहीं कितनी असफलताओं का सामना करना पड़ा। पर आज की ये कातिल स्माइल जैसे कह रही हो कि यस यही है मेरा फेवरेट काम, मजा आ गया बस। kappu का काम कंप्लीट हुआ और divya जैसे इस पे अपने हाथ के छापे देने लगे, kappu उतरे हुए मुंह से ऐसे देख रहा था जैसे ये काम तो मेरा था ना। अब एक बात तो माननी पड़ेगी कि इन दो दिनों में तो kappu ने holi को जितना एंजॉय करके खुश हुआ है ना, शायद अपने मायके में भी इतना खुश कभी नहीं हुआ होगा। फुल व्लॉग भी हमने बनाया और डांस तो इतना किया कि क्या ही बताऊं। चलो अपनी टी शर्ट रेडी हो चुकी है, तो ये है फुल outfit. नहीं इसमें तो पजामा है, चलिए ये है टी शर्ट के साथ। अब बताओ किस किस का मन हुआ है कि divya का ये outfit मैं भी कभी ना कभी रिक्रिएट जरूर करूंगी। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
Bye bye.